अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी chana dal की रेसिपी, जो आप खाएँगे एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाएँगे।
चप्पल आत रहेंगी।
सबसे पहले हमने एक कुकर रखा, उसमें हमने थोड़ा सा जीरा डाला, थोड़ी सी काली मिर्च डाली, एक दो लौंग डाली और दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा डाला हमने। और इसमें हमने एक गट्टिया बारीक कटी हुई धोकर प्याज डाली, धोकर प्याज डाली, हमें प्याज डाली। हमारी प्याज हल्की गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमें लौकी को अच्छे से छील कर धोकर बारीक काट कर एक छलनी में रख लेना है। हमें लौकी को सेंगाई धोना है। अगर इसमें बीज हैं तो बीज इसके निकाल लेने हैं। अगर लौकी के बीज सॉफ्ट हैं तो हमें इसे काट लेने हैं। अब हमारी लौकी इसे पाँच से दस मिनट हम अच्छे से जब तक भूनेंगे, जब तक तलेंगे, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। ये देखो कलर चेंज हो गया है। अब हमने इसमें पत्ते डाल दिए हैं। अब इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। हमने आधी चम्मच हल्दी डाली, आधी चम्मच इसमें लाल मिर्च डाली, क्योंकि हम चार सूखी लाल मिर्च इसमें डाल चुके हैं। और एक चम्मच भरकर हमने सूखा धनिया डाला। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अब स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे और इसे एक बार हम अच्छे से फिर मिक्स करेंगे, मिक्स करेंगे। अब हम इसमें अदरक लहसुन, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे
तानपी।
और इसे एक बार हम फिर चलाकर फिर एक बार फिर मिक्स करेंगे। और अब हमने चने की दाल धोकर दो घंटे पहले रख दी है। हम इसे पानी डालकर थोड़ा सा और अच्छे से भूनेंगे। हमने चने की दाल ये दो घंटे पहले फूलने रख दी है। इसे chana dal फुलाना बहुत ज़रूरी है, तभी गलेगी। इसे दो नहीं तो आप एक घंटे पहले रख दें इसे। अब इसमें हम आधा गिलास पानी डालेंगे। अब पानी डालेंगे कि ये chana dal गल जाए, क्योंकि हम बिल्कुल भुंजवा लौकी और चनन की दाल बनाने जा रहे हैं। अब ये हमारे सारे सामान डल चुके हैं। अब हम इसमें ढक्कन ला ढक्कन लगाएँगे और इसमें पाँच सीटियाँ लगाएँगे। आप थोड़ी सी धीमी फ्लेम पर पाँच सीटियाँ लगा। ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है। अगर आप इस तरीके से बनाएँगे।